एक दिन फुफ्फू मंडली में एक नई खोज की गई, चांद पर यात्रा करने की। मोटू और पतलू, जो हमेशा से खोजने के लिए उत्साहित रहते हैं, इस मौके को नहीं छोड़ना चाहते थे। वे रक्षागण के एक संगठन के साथ संपर्क स्थापित करते हैं, जो चांद पर यात्रा का आयोजन कर रहा था। उन्हें जानकारी मिली कि एक विशेष रखवाली टीम के साथ उनका सफर होगा, जो उन्हें चंद्रमा की सुरक्षा और आपातकालीन स्थितियों के लिए तैयार करेगी। मोटू और पतलू के लिए यह सफर एक सपना से कम नहीं था। वे खुशी से उत्साहित होकर तैयारियों में जुट गए। चंद्रमा पर पहुंचकर उन्हें अद्भुत और अनूठे दृश्यों का सामना हुआ। चंद्रमा की सुंदरता और अद्भुतता ने उन्हें भविष्य की सीमा के पार ले जाने का एहसास कराया। मोटू और पतलू ने चंद्रमा की सतह पर गए, जहां उन्हें विज्ञानी अद्भुत खोजों के बारे में जानकारी मिली। वे चंद्रमा की चारों ओर घूमकर उसके विभिन्न पहलुओं को देखने का मजा लिया। एक दिन एक अनूठी चीज का पता चला, चंद्रमा पर जादुई फूलों की खेती होती है। ये फूल चंद्रमा की सतह पर ही खिलते हैं और उनके रंग और गंध अत्यधिक मनमोहक होते हैं। मोटू और पतलू ने उन जादुई फूलों को देखकर आश्चर्य में पड़ गए। वे उन्हें संवारने का अद्भुत अनुभव किया और उनकी महक और सुंदरता का लुत्फ उठाया। लेकिन एक दिन एक अप्रिय घटना घट गई। चंद्रमा पर आंधी आ गई और उसने उन जादुई फूलों को हानि पहुंचाई। मोटू और पतलू ने देखा कि कई फूलों को तोड़ दिया गया और उनकी सुंदरता को हानि पहुंचाई गई। दुखित होकर मोटू और पतलू ने तुरंत कार्रवाई करने का निर्णय लिया। वे चंद्रमा की सतह पर जाकर उन फूलों को फिर से उगाने का निर्णय किया। उन्होंने फूलों को प्रवेश और पराग की देखभाल के लिए साथ लिया और अन्य संरक्षण के उपायों को भी अपनाया। चंद्रमा की सतह पर चांद के नीचे मोटू और पतलू ने अपने पराग की देखभाल की और जादुई फूलों को पुनः खिलने के लिए उनके लिए सुरक्षा की। उनकी मेहनत और समर्पण ने उन्हें सफलता दिलाई और वे देखे कि उनके फूल फिर से खिल गए। चंद्रमा की सतह पर जादुई फूलों की खेती का एक नया आरंभ हुआ और मोटू और पतलू ने अपनी यात्रा को एक नया अध्याय दिया।